स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shibli college info पे, जहां आपको मिलती है कॉलेज और यूनिवर्सिटी से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन। फ्रेंड्स, UP scholarship का एक स्टेटस है जिसमें रिजेक्ट कर दिया गया है और इन लोगों की स्कॉलरशिप अब नहीं आएगी। तो आप भी अपना स्टेटस देख लें, क्या आपका भी स्टेटस ऐसा अगर शो कर रहा है तो आप जान जाएं कि आपकी भी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। तो चलिए हम आपको स्टेटस दिखा देते हैं और बता देते हैं ये हुआ क्यों है। क्या आपका भी स्टेटस जो है अभी वेरीफाई नहीं हुआ तो क्या आपका भी स्टेटस रिजेक्ट हो सकता है? तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका अगर वेरीफाई नहीं हुआ तो रिजेक्ट हो जाएगा या नहीं होगा। सारी चीज़ें डिटेल में आपको बताएंगे, तो वीडियो के साथ एंड में एंड तक बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर ले ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल सके। तो यहाँ पे देखिए, रजिस्ट्रेशन जो था इनका 9 तारीख को 9/11 को रजिस्ट्रेशन हो गया था। फाइनल सबमिशन जो थी 15/11 को कॉलेज में सबमिट भी हो गया था। और इसके बाद इसको रिजेक्ट कब किया गया? 10 तारीख को, 10/3/2023 को इस फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया गया है। और रिजेक्ट होने का रीज़न क्या है, आप यहाँ पे रीज़न भी देख सकते हैं। रीज़न लिखा हुआ है यहाँ पे, रीज़न लिखा हुआ enrolment roll number, marks not match with university uploaded data, bank name and IFSC code are not related to each other. यहाँ पे आप देखिए एक चीज़ ये भी, रिजेक्टेड बाय बैंक, इन इनका जो स्टेटस है, जो इनका UP scholarship का फॉर्म था उसने बैंक ने भी रिजेक्ट कर दिया और उसके बाद जो DWO office होती है वहाँ से भी इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। इनका फॉर्म दो जगह से रिजेक्ट हुआ है। अब इनकी स्कॉलरशिप आने की कोई भी उम्मीद नहीं है, अब इनकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। अब रीज़न क्या था, यहाँ पे हम पहले बैंक वाला समझ लेते हैं, फिर उसके बाद ये जो दूसरा रीज़न ये वाला है उसको समझेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए बैंक वाला जो रीज़न है यहाँ पे जो शो कर रहा है ये बैंक वाला, इसमें कह रहा bank name and IFSC code. जैसे बहुत से ऐसे बैंक हैं जिनका नाम बदल गया है या फिर वो बैंक किसी अदर बैंक में मर्ज हो गए हैं, तो उनकी डिटेल सारी चेंज हो गई है, इस वजह से इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। या फिर दूसरा रीज़न इनका ये हो सकता है कि IFSC code जो था वो कोई एक आध दो नंबर गलत फिल हुआ होगा जो इनकी डिटेल से मैच नहीं किया होगा, इस वजह से इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। अब दूसरा रीज़न की बात कर लेते हैं, ये जो सबसे मेन रीज़न है, enrolment roll number not matched. तो यहाँ पे आपको हम दिखा देते हैं थोड़ा जूम करके। यहाँ पे आप ये देखिए इनका जो स्टेटस है, यहाँ पे इन्होंने जो फॉर्म फिल किया यहाँ पे फिल किया है प्रमोट विथ मार्क्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रमोट विथ मार्क्स में फिल किया है और इनका रिजल्ट आया था। तो जब करेक्शन हो रहा था सत्रह से लेकर के सॉरी उन्नीस जनवरी से लेकर के सत्ताईस जनवरी के बीच में, तब इन्होंने अपना करेक्शन नहीं करवाया था। तो इस वजह से दूसरा रीज़न ये है कि इन्होंने अपने मार्क्स, यूनिवर्सिटी के जो मार्क्स अपलोड किया था वो इस इसमें फिल अपनी इन्फॉर्मेशन जो डिटेल थी मार्क्स की ये फिल नहीं किए, इस वजह से भी इनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है। तो इनका फॉर्म दो जगह से रिजेक्ट किया गया और ये फॉर्म अब सही नहीं हो सकता है, कोई चांस नहीं है सही होने का। अगर आपको लगता है कि सही हो सकता है, आप चाहते हैं कि थोड़ा सा कोशिश कर ली जाए, तो आप जो क्या नाम है DWO ऑफिस है, समाज कल्याण ऑफिस, वहाँ आप जाइए, बात कर लीजिए, होना होगा तो हो जाएगा, नहीं तो उम्मीद एकदम नहीं है, आपकी स्कॉलरशिप अब नहीं आएगी। तो अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि रिजेक्ट किन लोगों का अभी हो सकता है। यहाँ पे जो रिजेक्ट वाला ऑप्शन दे रहा है, किन लोगों का अभी भी रिजेक्ट हो सकता है। देखिए, जो लोग करेक्शन नहीं करवाए थे, कोई भी डिटेल गलत थी, जैसे मार्क्स फिल नहीं किया था या प्रमोट विथ मार्क्स लिख दिया था या प्रमोट विदाउट मार्क्स फिल कर दिया था, तो उन लोगों की स्कॉलरशिप रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि अगर करेक्शन नहीं करवाए होंगे तो, क्योंकि रिजल्ट आ चुका है और सारी डिटेल फिल नहीं है, इस वजह से इनकी रिजेक्ट कर दी जाएगी। रही बात और लोगों की जिनका रिजल्ट नहीं आया है, तो हमने पहले भी वीडियो बनाई थी, हमने बताया था कि उनकी स्कॉलरशिप नहीं आएगी। जैसे बीबीए हैं, उन लोगों का रिजल्ट नहीं आया है तो उन लोगों की स्कॉलरशिप भी नहीं आएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.